बेलकम फ्रेंज अगर आपको खासी, ब्रोकाइटिस, स्वास लेने में परिसानी, स्वास संबंदी समस्या हैं जैसी कोई भी समस्या है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्पून होने वाली है इसलिए इस वीडियो को लाज तक जरूर देखें आईए शुरू करते ह आज का वीडियो आज हम बात करने वाले हैं डावर कनकसब सीरप के बारे में डावर कनकसब सीरप की शंपून जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी जैसे की इसके यूज, डोज, बेनिफिट और साइड इफेक्ट के बारे में डावर, कनका सब सीरप एक आयुरवेदिक मेडिसन है जिसमें मुख्य रूप से दूरा, नांके सर, पीपली, अदरग, गुण जैसी विबिन परकार की जड़ी वूटियों से मिलकर बना होता है और इसे डावर कमपनी के दौरा बनाया जाता है आईए आप जान लेते हैं इस सीरप के उपयोग के बारे में इस सीरप का उपयोग मुख्य रूप से सभी परकार की खासी और ब्रोकाइटिस के इलाज के लिए इसका यूज किया जाता है जैसे की सर्दी, खासी, बलगमबाली खासी, ब्रोकाइटिस, स्वाससंबंदी समस्या है सीने में जकडन, गले में खरास, दमा, सर्दी, नाग भहना जैसी सभी परकार की खासी के इलाज के लिए इस सीरप का उपयोग किया जाता है अगर आपको सर्दी, खासी, ब्रोकाइटिस जैसी कोई भी समस्या है तो आप डॉक्टर की सला से इस सीरप का यूज कर सकते हैं आईए आप जान लेते हैं इस सीरप के कुछ नॉर्मल से साइड इफेक्ट के वारे में इस सीरप के बैसे तो कोई साइड इफेक्ट नहीं होते क्योंकि यह यह कायरुविदिक मेडीशन है आईए आप जान लेते हैं इस सीरप की डोज के वारे में इस सीरप की डोज बैसे आप अपने डॉक्टर की सलाग अंशार लें क्योंकि इसकी डोज आयू लिंग और समस्या के साब से दी जाती है जैसे की एक सामान्य व्यक्ति के लिए 10-15 ml शुबह शाम खाना खाने के बाद यूज कर सकता है आईए आप जान लेते हैं इस सिरप की MRP के बारे में इस सिरप की MRP है 225 ml सिरप आपको 90 रुपय में जावर कनका सिरप की शंपून जानकारी मिल गई होगी अगर आपको किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं और वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट सेर करें बिडिशन नौलिज से जुड़ी वीडियो देखने के लिए हमारे शैनल को सस्क्राइब करें धन्यवाद